जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर 15 दिसंबर 2020 का बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है कि कर्नाटक के किस प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि का छियासी वर्ष की आयु में उडुपी में निधन हो गया है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका सही आंसर? चार विकल्प आपके सामने दिए गए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण यह क्वेश्चन है। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। वन्य जय गोविंदाचार्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। कर्नाटक के प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि हैं यह, और उडुपी बेंगलुरु से लगभग 400 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और 3 अगस्त 1936 को जन्मे गोविंदाचार्य वेद भाष्य, उपनिषद भाष्य, महाभारत और रामायण जैसे महाकाव्यों और पुराणों के ज्ञान में पारंगत थे और उन्होंने अपने नाम से करीब 150 पुस्तकें और संस्कृत व्याकरण के करीब 4000 पृष्ठ लिखे हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की सेना ने सेनाध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो जो नरवणे जी हैं इनको सम्मानित किया गया है, तो किस देश की सेना ने सम्मानित किया है यह बताना है। तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर है, यानी कि सऊदी अरब आपका यहाँ पर सही आंसर है। सऊदी अरब की सेना ने सेनाध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे जी को गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया है। किसी भी भारतीय सेना प्रमुख की सऊदी अरब और यूएई की यह पहली यात्रा है। सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश है और खाड़ी क्षेत्र में वह भारत के लिए एक महत्वपूर्ण देश भी है। अब एक आपका यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि दुनिया का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश कौन सा है? तो आपके लिए याद रखना है सऊदी अरब। और सऊदी अरब ऊर्जा का भी एक प्रमुख स्रोत है और भारत कच्चे माल, कच्चे तेल की आवश्यकता का लगभग 18% वहीं से आयात करता है, यानी कि सऊदी अरब से। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने फाइजर कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है? चीन ने, नेपाल ने, अमेरिका ने या रूस ने? चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि अमेरिका।
अमेरिका आपका राइट आंसर है। अमेरिका ने फाइजर कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। फाइजर वैक्सीन को ब्रिटेन, कनाडा, बहरीन और सऊदी अरब ने पहले ही मंजूरी दे दी है। ब्रिटेन पहला देश है जिसने फाइजर द्वारा विकसित कोविड वैक्सीन के इस्तेमाल को मंजूरी दी है। ब्रिटेन के दवा नियामक ने फाइजर को फिलहाल इस वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग के लिए एक अस्थायी मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड की वैश्विक उत्सर्जन में निम्न में से कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है? दस प्रतिशत, सात प्रतिशत, दो प्रतिशत या तीन प्रतिशत? क्वेश्चन नंबर चार है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि सात प्रतिशत। सात प्रतिशत आपका यहाँ पर राइट आंसर है। कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में सात प्रतिशत की कमी आई है। Journal earth system science data में प्रकाशित अध्ययन के मुताबिक उत्सर्जन पर नजर रखने वाले एक उत्सर्जन वैज्ञानिक के आधिकारिक समूह ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट ने गणना की है कि 2020 में विश्व में चौंतीस अरब मैट्रिक टन कार्बन डाइऑक्साइड का हवा में उत्सर्जन होगा। 2019 की तुलना में यह कम है, जब छत्तीस दशमलव चार अरब मैट्रिक टन कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन हुआ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को टी शर्ट एवं जीन्स पहनकर दफ्तर में आने पर रोक लगा दी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह क्या होगा इसका राइट आंसर आपको बताना है। चार विकल्प दिए गए हैं, पंजाब, दिल्ली, कर्नाटक या महाराष्ट्र। राइट आंसर है आपका महाराष्ट्र, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। महाराष्ट्र सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को टी शर्ट एवं जींस पहनकर दफ्तर आने पर रोक लगा दी है। गौरतलब है कि कर्मचारियों को प्रोफेशनल दिखने के लिए फॉर्मल कपड़े पहनने का आदेश दिया गया है। बता दें कि इससे पहले भी कुछ राज्यों में कर्मचारियों को जींस टी शर्ट न पहनने के आदेश दिए जा चुके हैं। साल 2018 में राजस्थान सरकार ने भी ऐसा ही आदेश जारी किया था। अगला क्वेश्चन है, क्या है डाबर इंडिया लिमिटेड ने किस बॉलीवुड स्टार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्षय कुमार या सलमान खान, अजय देवगन या सनी देओल। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि अक्षय कुमार। यहाँ पर डाबर इंडिया लिमिटेड ने बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। इसके साथ ही इसका कैप्शन भी शुरू कर दिया है। डाबर के मुख्य अधिकारी कार्यकारी अधिकारी हैं मोहित मल्होत्रा और ने कहा है कि मौजूदा दौर में अधिक यूनिटी की जरूरत है, वहीं अक्षय स्वस्थ और फिटनेस के प्रतीक भी हैं। इसके मद्देनजर जो है अक्षय जो अक्षय कुमार जी हैं, इनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने राज्य में शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है? बिहार ने, झारखंड ने, गुजरात ने या पंजाब ने? चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है सात और सात का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि गुजरात आपका सही आंसर है। गुजरात सरकार ने राज्य में शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है। राष्ट्रीय सूचना केंद्र एनआईसी ने शादी समारोह आयोजित करने के वास्ते ऑनलाइन पंजीकरण करने के लिए एक सॉफ्टवेयर तैयार किया है, जो डिजिटल गुजरात पोर्टल पर एक्टिवेट कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है अपने यहाँ पर कि अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 10 जनवरी को, 12 दिसंबर को, 15 मार्च को, 20 अप्रैल को। चार विकल्प हैं और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि 12 दिसंबर। 12 दिसंबर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रत्येक वर्ष 12 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में तटस्थता के महत्व को महत्व के बारे में सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसकी आधिकारिक घोषणा फरवरी 2017 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रस्ताव द्वारा की गई थी। उसी वर्ष पहली बार 12 दिसंबर 2017 को यह दिन मनाया गया था। यह है आज का आपका चैलेंज प्रश्न की पटकाई की पहाड़ियां, पटकाई की पहाड़ियां भारत को अलग करती हैं चीन से, म्यांमार से, पाकिस्तान से या बांग्लादेश से। चार विकल्प हैं, आंसर बनता है आपसे तो कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। विस्तृत लिखें, आपका कमेंट अगले वीडियो में शामिल किया जाएगा। तो कमेंट में आपके लिए बताना है कि पटकाई की पहाड़ियां भारत को अलग करती हैं तो किससे अलग करती हैं। तो इस प्रकार आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है टेलीग्राम ग्रुप की, वहीं पर आपके लिए पीडीएफ और जो भी स्टडी मटेरियल रहता है वह सभी आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप में ही उपलब्ध कराया जाता है। तो टेलीग्राम ग्रुप से सभी लोग अवश्य जुड़ जाएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।